खबर रिवाजले की हनुमरा से जहां सरपंच पुत्र की द्वारा सरापकी नसी में विद्याले में गुचकर सिक्षक के साथ दबंगई करने का मामला प्रकास में आया है। रवी मिस्तरा दारपद का धोस बताते हुए आए दिन सेक्षडिक कार के समय में ही सोनकर को गाली गलोज अभद्रता इबं मार पीटता था जातिगत सब्तों का उप्योग करते हुए जान से मारने की धमकी दी जाती है उन्होंने बताया कि सरपंच पुत्र के इस कारणामे से वेत्तनाव में है और उनका मानसिक संतुलन भी खराब होता जा रहा है इस बीच में यदि कोई घटना सोनकर के साथ होती है तो सरपंच पुत्र रवी मिस्तरा जिम्मेदार होंगे उक्तजानकारी संक्रण के पदाधिकारियों के साथ जितेन सिंग सोनकर ने अपनी आबेती बताते हैं प्रसास्निक अधिकारियों से न्याय की मांग की है आए सुनाते हैं इस मामले में पिरित का क्या कहना है कोई पंबन्ध नहीं है और जो सरपंच है माननी के लिए धनकी देता है कौन सरपंच है कहां का है कौन की देता है कुछीरा मिस्तरा ध्रामपुरा उसका बेटा अभी कुमार मिस्तरा और बुद्ना गाड़ी करता है जी हम लोग आये हनुमना से बलाक अध्यक्ष न्यूम्मेंट फारोल्ड पेंशन बलाक अध्यक्ष हनुमना अम्रीश पटेल जी हमारे मित्र है इनकी पदस्थापन पधाना ध्यापक सास्कीपूर माधिम विद्याले ध्यारंपुरा विद्याले से लगभग सो किलोपीट अहले दूरी पर है जहां त्यों थर बलाक से इनको बतामान सर्पंच के पुत्र द्वारा रवी मिस्रा अध्यक्ष रंघाने धंकाने की धंब की जाती जाती है जबकि ये साधे नो बजे बिद्याले जाते हैं साधे पांच बजे बिद्याले से लडते लुड़ते हैं फिस बास पर यह सब भीवाद हो रहा है उसके पास कि या उसके पास तरिक्त कोई कमाई है इसलिए हम लोग एक जापन देने पानी पुलिस अधिक्षक महोदर रीवा के पास आये हैं और उनको जाज सूचक सब्द द्वारा किया जाता है आपको क्या नम है अम्रीश पटेल